हेलो फ्रेंड्स, APNA KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं बरारी मछली की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा और सब लोग तारीफ़ करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मछली को मैं अच्छी तरह से साफ़ कर ली हूँ, उसके बाद धो करके एक प्लेट में रख ली हूँ और सारा पानी निथार ली हूँ। अब हम लोग मछली को एक बाउल में रख लेंगे। मैं 500 ग्राम ली हूँ मछली, आप अपने ज़रूरत के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच नमक। नमक और हल्दी को अच्छी तरह से हाथों के हेल्प से मिक्स कर लेंगे और पाँच मिनट तक साइड में रख देंगे मैरिनेट होने के लिए, ताकि नमक और हल्दी अच्छी तरह से मछली के अंदर तक चले जाएं। तब तक हम लोग मसाले तैयार कर लेते हैं। मिक्सर ग्राइंडर के जार में हम डालेंगे पंद्रह से बीस छीली हुई लहसुन की कलियां, दो हरी मिर्च, आधा छोटा चम्मच पीला सरसों। पीला सरसों की जगह पर आप काला सरसों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच धनिया, एक छोटा चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च, आधा छोटा चम्मच पोस्ता यानी पपी सीड्स, एक मोटा कटा हुआ टमाटर और डाल देंगे थोड़ा सा पानी। अब इन सारे मसालों को पीस लेंगे। तो देखिए मसाले पीस चुके हैं। चूल्हे पर कढ़ाई रख देंगे और गैस ऑन कर लेंगे। उसमें डालेंगे तीन बड़ा चम्मच सरसों का तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तब चारों तरफ कढ़ाई में इस तरह से देखिए फैला लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे मैरिनेट किए हुए मछली के पीसेस। तो एक बार में जितना है उतना डाल दें और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर एक तरफ से मछली को फ्राई होने देंगे। तो देखिए एक तरफ से मछली फ्राई हो गई है। अब हम दूसरी तरफ पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी लो टू मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, इस मछली में सल्क नहीं होते हैं तो इसलिए ये थोड़ा ब्लास्ट होती है, तो ध्यान से फ्राई करें। तो देखिए दोनों तरफ से मछली फ्राई हो गई है। अब इसको हम लोग एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसी तरह से सारे मछली को हम लोग लो टू मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई कर लेंगे दो से तीन बार में। तो देखिए फ्रेंड्स, सारे मछली को हम फ्राई कर लिए हैं। अब उसी बचे हुए तेल में हम ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच पचफोरन यानी पाँच मसालों का मिश्रण और डाल देंगे दो मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज। अब प्याज को मीडियम टू लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे और फ्राई करते समय इस तरह से बार-बार चलाते रहेंगे।
तो फ्राई करते समय इस तरह से बार बार चलाते रहें, नहीं तो प्याज एक ही तरफ से जल जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज फ्राई हो गया है। अब हम गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे पीसे हुए मसाले जो हम लोग पीस करके रखे थे और मिक्सर ग्राइंडर के जार में दो चम्मच पानी डाल करके खंगरा करके डाल देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब इन सारे मसालों को लो टू मीडियम फ्लेम पर पाँच से सात मिनट तक भूनेंगे और भूनते समय इस तरह से बार बार चलाते रहेंगे। जितने अच्छे से मसाले भुने रहेंगे उतना ही ज़्यादा टेस्टी मछली बनेगी। तो देखिए पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और मसाले अच्छी तरह से भुन चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी कटोरी पानी और डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो नमक ग्रेवी के स्वाद के अनुसार डालें, क्योंकि हम लोग मछली को मैरिनेट करते समय नमक पहले भी डाले थे। अब इन सारे चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे। अब ग्रेवी में उबाल आने तक का वेट करेंगे। तो देखिए ग्रेवी में उबाल आ गया है। अब एक बार इस तरह से चला देंगे और गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे फ्राई किए हुए मछली और अच्छी तरह से ग्रेवी में डुबा देंगे और गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे और ढक्कन लगा करके लो फ्लेम पर पाँच मिनट तक पकने देंगे। पाँच मिनट के बाद ढक्कन हटाएंगे। अब इसमें डाल देंगे दो चम्मच बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारी टेस्टी मछली बन के रेडी है। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। बरारी मछली इस तरह से बनाएं, सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से बरारी मछली बनाएं, खाएं, खिलाएं, सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी और सब लोग तारीफ़ करेंगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो इस प्रोसेस को ध्यान में रखते हुए मछली को बनाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।